इन्हों नाराजगी के चलते कही न कहीं वो मौझूद नहीं रहे और अपने शेत्रवे अपने घर के आसपास अपने चीजों में लगे रहे ये दिखाता है कि वो नाराज चल रहे हैं पूर्व के सरकार में माफ की जिका मनौलाल खटर की सरकार में वो जो है गरी मंत्री थे, स्वास्य मंत्री थे, बहुत सीनियर मंत्री हैं इसलिए शायद ये नाराज़गी थी क्योंकि हमने देखा कि इस बार नायव सिंग सेनी के साथ से दो बड़े चैरे जोनों ने शपत दी हर्याना के पूर मुख्यमंत्री मनौलाल कटर ने अनिल्विज की नाराज़गी पर बयान दियरों ने का कि बाच्चीत के बाद अनिल्विज मान जाएंगे किसी बाद पर नाराज हुए थे वो भी गठना याद है एक सबाभा होब है फोड़ा नाराज जल्दी होते हैं लेकिन नाराज होने के बाद बहुत जल्दीं ठीक भी होते करेंगे और मुझे लगता है कि मन उनका साफ है निश्य रूप से नाम है मंत्रियों के ही शफ़त हो नहीं थी तो मंत्रियों के उसमें था लेकिन वह नहीं पहुंच पाए तो अगली बार करेंगे अब चुके ये प्रदेश अध्यक्ष और साथ में मुख्यमंत्री भी हो गए हैं हमारे एक विक्ति को एक ही पद मिलता तो मुझे लगता निश्य रूप से बहुत जल्दी नए प्रदेश अध्यक्ष को हो गए है लोगसबा चुनाव में भी बीजेपी हर्याना में सभी दस लोगसबा सीटों पर अपने उम्मीनदवार खड़े करेगी चुनाव से ठीक पहले हुए इस बदलाव के बाद लोगसबा चुनावों के साथ ही हर्याना विधान सभा के चुनाव की भी अटकिले लगनी तेज हो गई माना जा रहा है कि दुशन चौटाला की जननाएक जनता पार्टी का अलग चुनाव लड़ना बीजेपी के लिए फायदेमन साबित हो सकता है क्योंकि ऐसा करने से जाट समुदाय के वोटर कॉंग्रेस और जेजेपी के उम्मीदवारों में बढ़ जाएंग जिसका सीधा फायदा बीजेपी को मिल पाएगा यानि नायप सिंग सेनी बीजेपी की तरफ से अगले घैर जाट नेता साबित हो सकते हैं इसलिए उनके नाम का एलान होते ही उनके घर पर जश्टन चुरू हो गया बोली से पहले ही उनके घर पर रंग और गुलाल उड़ते हुए दिख रहे हैं कि बीजेपी ने अकेले सरकार बना लिए है पूर्व में जेजेपी के समर्थन के साथ में सरकार बनी हुई थी जेजेपी के जो नेता हैं वो मुक्क Community थे लेकिन ये सब कुछ शुरू हुआ लोगसभ़र चुनाव को लेकर जब जेजेपी यह मांग कर रही थी कि उसको कम से कम एक सीट तो मिल जानी चाहिए लेकिन बीजेपी तयार नहीं थी दो सीटों की मांगती लेकिन बीजेपी एक सीट देने को तयार थी और इसी के बीच में दिपेंद हुड़ा बीजेपी पर निशाना साथ रहे है जनता में अपनी हार से पहले ही इन्होंने अपनी हार मान ली है ये इस बात का और साथ में मैं ये भी कहना चाहूंगा हरियाना का इतिहास ये दर्शाता है जब जब चुनाओ से पहले चुनाओ से कुछ महीने पहले चंद महीने पहले हरियाना में जनता के रोज से बचने के के लिए कोई परिवर्तन किया गया है सत्ता दल को उसका दुष्परणाम भुगटना पड़ा है और ज्यादा जोर से लोगों ने उस सरकार को सत्ता से बहार करने काम किया है हर्याना का इतिहास यह बताता है कुछ ऐसे शरनारती कुछ पटिकलर धम से जड़े शरनारती उनको भी अब नागरिकता मिल जाएगी प्रफ़ी सीय कानून के तहट लेकिन मुस्लिम संगटनों ने सुप्रीम कोट में इस पूरे मामले के किलाब याच्चिका दायर करती है कि अनर्सी हम नहीं सुनेंगे हमनें करने देंगे जनता को कोई इंसां इंसानियत को इंसांफ ना मिले एक काम हम नहीं करने देंगे सब गॉलत स्रम पैदा कर रहा है इस अानूस मम्ता जी का बाद में विस्सस नहीं करता है सब को मालूम है जुटा बात है वो चुनाओं में बूरी तरीके से तिनोमुल हरने वाला है इसलिए ये द्यूटो हर फियार साइकोसिस इस सेइंग इस टाइप अप फॉल्स और फेक केम्पेन पर जेल से करीब 12 किलोमीटर दूर है बताया गया कि काला जठेडी और अनुरादा चौधरी के दुश्मनों की लिस्ट को देखते हुए पुलिस की तरफ से सुरक्षा विवस्था के फुक्ता इंद्जाम किये गए ताकि कि किसी भी तरह के हालात से वक्त रहते निफ्टा जा सके इन सब के बीच लेडी डॉन कही जाने वाली अनुरादा चौधरी का एक वीडियो भी सामने आया उस वीडियो में वो अपने हातों पर संदीप उर्फ काला जठेडी के नाम की मेहंदी रचाती दिखाई दि ये वीडियो शादी के एक दिन पहले का बताया गया की एक दस्वीर भी सामने आई उसमें अनुरादा चौधरी के एक हाथ पर मेहंदी से संदीप लिखा दिखाई दिया जबकि दूसरे हाथ पर अनुराधा चौधरी लिखा नजर आया काला जठेडी का असली नाम संदीप है और इसलिए रिवालवर रानी के नाम से मशूर अनुराधा चौधरी ने अपने हाथों पर संदीप के नाम की मेहंदी रचाई अगले दिन कड़ी सुरक्षा के बीच काला जठेडी और अनुराधा चौधरी ने शादी कर दी जानकारी के मताबिक ग्रह प्रवेश की रस्मों के लिए एक बार फिर काला जठेडी को हर्या और उसी दोरान उनकी दोस्ती हुई पुलिस के सूत्र बताते हैं कि बाद में काला जठेडी और अनुराधा चौधरी के बीच प्यार हो गया हाला कि दोनों को पुलिस ने जुलाई 2021 में एक साथ उत्तर प्रदेश के सहारनपुर से गिरफतार कर लिया था उनकी गिरफतारी के बाद ये पता चला कि दोनों नो महीने से लिविन रिलेशन्शिप में रह रहे थी दिल्ली पुलिस के सूत्रों का दावा है कि काला जठेडी जेल में बंद गैंग्स्टर लॉरेंस मिश्नोई का करी भी है और उस पर दिल्ली, हर्याना, पंजाब, राजिस्थान और उत्तप्रदेश में हत्या और जबरन वसूली समेथ एक दर्जन से ज्यादा केस दर्ज है गैंग्स्टर काला जठेडी से शादी करने वाली अनुरादा चौधरी का नाम भी अपराद की दुनिया में कुछ कम नहीं जानकारी के मताबिक अनुरादा चौधरी राजिस्थान के सीकर जिले की रहने वाली है कॉलेज में पढ़ाई के दौरान उसने दीपक मिंज नाम के एक आदमी से शादी कर ली दी दीपक मिंज की पत्नी के नाते ही अनुरादा चौधरी को मैडम मिंज का नाम मिला शादी के बाद अनुरादा अपने पती के साथ मिलकर शेर मार्केट में पैसे लगाने लगी उसी दोरान उस पर करोडों रुपए की ठगी करने के आरोप लगे बाद में उसका नाम कई अपराधों से जुड़ा दावा क्या गया कि इसी वज़े से उसके पती ने उसका साथ छोड़ दिया झाल épátावा की इसी दोड़ा क Pretो जह भी करने करने अवल करने कंदा लगे से विशकावावी पिर फी जह